हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, सऊदी अरब की GACA की तरफ से एक गाइडलाइन जारी की गई थी दो दिन पहले, जिसमें कहा गया था कि सऊदी अरब में अब Institutional Quarantine सात दिन के बजाय पांच दिन किया जाएगा। इस खबर के बाद बहुत सारे लोगों ने अपने अपने तरह से खबर बना ली कि सऊदी अरब में तेईस तारीख से आप डायरेक्ट एंट्री कर सकते हैं, अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो इंडिया से एंट्री कर सकते हैं, या एक वैक्सीन लगवाकर सऊदी अरब से आए तो भी एंट्री कर सकते हैं। आप अगर दुबई में चौदह दिन क्वारंटीन रह रहे हैं तो चौदह दिन आपको क्वारंटीन रहने की जरूरत नहीं है, दुबई में आपको पांच ही दिन क्वारंटीन रहना पड़ेगा। तो अलग अलग तरह की खबरें चलाई गई, जिसकी वजह से लोगों में काफी कंफ्यूजन पैदा हुई कि वास्तव में इसकी सच्चाई क्या है या पूरा माजरा क्या है। तो मैं बताता हूं वास्तव में ये पूरा था क्या खेल। जो GACA की तरफ से गाइडलाइन आई थी, जो एक सर्कुलर आया था, उसमें साफ कहा गया था जो भी लोग अनबैंड कंट्री से ट्रेवल करेंगे, यानी जिन कंट्री पर सऊदी अरब ने बैन नहीं लगाया हुआ है, ट्रेवल बैन नहीं है जिन कंट्री पर, वहां से वो लोग जो लोग अनवैक्सीनेटेड हैं या जिन्होंने सिर्फ सऊदी अरब में एक वैक्सीन ले रखी थी, वो लोग अगर सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे तो उन्हें सात दिन के बजाय पांच ही दिन अब Institutional Quarantine रहना पड़ेगा, वो भी तेईस सितंबर से। इसका मतलब ये हुआ कि जो GACA का सर्कुलर है, जो गाइडलाइन है, वो इंडिया और पाकिस्तान पर कतई लागू नहीं होता है, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान अभी भी ट्रेवल बैन लिस्ट में है। इंडिया और पाकिस्तान से कुछ खास किस्म के लोग ही सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं। उन्हीं लोगों को परमिशन है जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की कंप्लीट डोज यानी दोनों डोज लगवाकर इंडिया छुट्टी पर आए हुए हैं, वही लोग अभी डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं। बाकी लोग ट्रेवल नहीं कर सकते हैं। बाकी लोग वाया होकर इनडायरेक्ट रूट से ही सऊदी अरब ट्रेवल कर सकते हैं, जैसे वाया दुबई होकर, वाया बहरीन होकर, वाया ओमान होकर, वाया कतर होकर, वाया मालदीव होकर, वाया श्रीलंका होकर। तो ऐसे देशों से वो लोग ट्रेवल कर सकते हैं। उनको इस गाइडलाइन से, इस सर्कुलर से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो लोग अपना वैक्सीनेशन कंप्लीट कर चुके हैं इंडिया में, वो लोग ट्रेवल कर रहे हैं, उनके लिए परेशान होने की कोई बात नहीं है, ना तो पांच दिन क्वारंटीन से, ना तो सात दिन क्वारंटीन से। हाँ, सऊदी अरब जब डायरेक्ट परमिशन देगा कि इंडिया से दोनों वैक्सीन जो लोग लगवा चुके हैं इंडिया में वो आ सकते हैं, या इसके अलावा जिन्होंने वैक्सीन की एक डोज सऊदी अरब में लगवाई हुई है और वापस इंडिया चले गए हैं, उन्होंने वैक्सीनेशन अपना कंप्लीट नहीं किया हुआ है, वो लोग आ सकते हैं। तो उन लोगों के लिए ये होगा कि ठीक है, अगर आपने सऊदी अरब में एक वैक्सीन लगवाई है, इंडिया चले गए हैं, आपने वैक्सीनेशन कंप्लीट नहीं किया है, तो आप अगर आप आते हैं डायरेक्ट सऊदी अरब ने आपको परमिशन दे दिया है तो आपको पांच दिन Institutional Quarantine रहना पड़ेगा। तो जब ये चीजें होंगी, जब ये सर्कुलर आएगा कि ठीक है इनको भी परमिशन दी जा रही है डायरेक्ट ट्रेवल करने के लिए, तो आप पर ये Institutional Quarantine लागू होगा। और दूसरी बात, जो ये खबर आई कि आपको अब दुबई में पाँच दिन ही क्वारंटीन रहना पड़ेगा, चौदह दिन नहीं रहना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई। दुबई में आपको या ओमान में आपको या बहरीन में आपको चौदह दिन ही स्टे करना है, आपको पाँच दिन स्टे नहीं करना, आप चौदह दिन ही स्टे करेंगे, उसके बाद आप सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे जिस तरीके से आप ट्रेवल करते आ रहे हैं। बहरहाल दोस्तों, जब इंडिया से या पाकिस्तान से उन लोगों को ट्रेवल करने की परमिशन मिलेगी जो लोग वैक्सीनेशन अपना इंडिया में करवा चुके हैं, जिन्होंने दोनों वैक्सीन की, कोविशील्ड वैक्सीन की दोनों डोज लगवा रखी है और डायरेक्ट ट्रेवल का इंतजार कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए कोई अपडेट आएगी दोस्तों तो वो दी जाएगी। हालांकि कुछ लोगों ने बीच में आ, कुछ खेला किया है आ, कि एक वैक्सीन सऊदी अरब में लगवा कर आए थे और फाइनल इंडिया में लगवाई हुई थी, डायरेक्ट ट्रेवल कर गए सऊदी अरब के लिए, तो उन लोगों ने अपना भारी भरकम प्रचार भी कर दिया यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पर कि देखिए भैया हमने कितना बड़ा तीर मार दिया है, हम सऊदी अरब डायरेक्ट आ गए। ठीक है, आपने खेला कर दिया है, अच्छी बात है, इंडिया वाले हैं, जुगाड़ के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कभी-कभी ये जुगाड़ महंगा भी साबित हो सकता है आपके लिए भी और आपके भाइयों के लिए भी, क्योंकि सऊदी अरब ने गाइडलाइन बहुत सख्त बनाई हुई है। तो ऐसा काम मत करें जिससे आप भी परेशानी में फंसें, आपके भाई भी परेशानी में फंसें। जब डायरेक्ट ट्रेवल करने के लिए परमिशन मिलेगी, जो लोग इंडिया में एक वैक्सीन लगवाए हुए हैं, एक वैक्सीन सऊदी अरब लगवा कर आए हुए थे, जब इन लोगों के परमिशन मिलेगी या इसके अलावा जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा चुके हैं उनको डायरेक्ट ट्रेवल करने की परमिशन मिलेगी, तो जाहिर सी बात है डायरेक्ट ट्रेवल करेंगे। बहरहाल आप गलत तरीके से ट्रेवल मत करें, गलत रास्ता अख्तियार मत, मत करें।